नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? I hope सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए दोस्तों, आ गया है बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी, स्पाइसी है। तो पालक में ऐसे ही कैल्शियम ज़्यादा होता है दोस्तों, हेल्दी भी बहुत ज़्यादा होगा ये रेसिपी। तो इसके लिए फ्रेश करके धुला हुआ पालक है, दो bandal palak है, लेकिन मैं एक बंडल से बनाऊंगी। आधा पालक मैं डाल रही हूँ, आधा पालक से ही बनाऊंगी। तो वीडियो पे बने रहिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। इसको कुकर में डालने के बाद में डालना है थोड़ा सा एक कटोरी के अंदाज पानी। अब ढक्कन बंद करके इसे एक सीटी तक पकाना होगा। एक सीटी पक जाने के बाद में फिर अगला प्रोसेस पे बताऊंगी। तब तक के लिए इधर मटर बॉयल कर लेना है। इसके लिए पानी डालना है एक गिलास, चूल्हा ऑन कर देना है और इसमें डालना है एक कटोरी के अंदाज मटर। आपको जितना बनाना हो, हम लोग कम फैमिली हैं इसलिए कम से बना रही हूँ। अगर आपके घर में ज़्यादा परिवार होंगे तो ज़्यादा बना सकते हैं। इसमें डालना है थोड़ा सा चीनी, थोड़ा सा नमक। अब इसको बॉयल होने तक पकाना है। बढ़िया सॉफ्ट पक जाना चाहिए। तो बढ़िया सॉफ्ट पक जाने के बाद में हो जाएगा मटर तैयार। तो देखिए इस तरह से इधर पालक भी हो गया है तैयार, बॉयल हो गया है बढ़िया। इसको अब ठंडा होने के लिए रखना है, गर्म नहीं होना चाहिए। इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। थोड़ा सा इस तरह से फैला दीजिए जिसे भाप बढ़िया से निकल जाए। आराम से इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तब तक के लिए अगला प्रोसेस पे चलिए। इधर मटर बॉयल हो गया दोस्तों, इसको पानी से अलग निकाल लेना है एक कटोरी में। ये बहुत बढ़िया सॉफ्ट पकना चाहिए, मैं दिखाऊंगी कितना सॉफ्ट मटर पकना चाहिए। तो देखिए इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। इस तरह से इसको मटर को पकाइएगा और पानी से अलग निकाल के साइड में रखिए। तब तक के लिए हो गया है पालक भी तैयार। अब इस पालक को बड़ा वाला मिक्सी जार लेना है और इसमें पानी अलग करके और सिर्फ पालक ही डालना है, पानी नहीं डालिएगा। पानी को साइड में रखिएगा, अगला प्रोसेस पे काम आने वाला है। इसको बढ़िया से स्मूथ पीस लेना है इस तरह से। एक देखिए कितना बढ़िया पिसा गया। अब एक बर्तन में इसे निकाल लेना है। बर्तन में निकाल करके हल्का सा पानी से धुल करके फिर निकाल लीजिए। देखिए हो गया है तैयार। और इसके लिए लेना है थोड़ा सा लहसुन, एक प्याज बड़ा साइज का है, दो टमाटर है मीडियम साइज का, अदरक, Hara mirch.
तो चलिए अगला प्रोसेस पे दोस्तों, अब इसको बनाना है। थोड़ा सा डालिए कढ़ाई गर्म होने पर सरसों का तेल। मैं सरसों तेल ज़्यादा यूज करती हूँ इसलिए मैं डाल रही हूँ। इसमें तेज पत्ता, दालचीनी, बड़ा इलायची, थोड़ा सा जीरा, साबुत लाल मिर्चा, हरा मिर्चा, अदरक। फिर इन सबको चटक जाने के बाद में डालना है लहसुन कली और थोड़ा सा इसमें पड़ेगा थोड़ा सा एक पिंच हींग। हींग से बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा दोस्तों और ऐसे भी पेट के लिए लाभदायक है। मटर वाला रेसिपी है इसलिए मैं हींग डालती हूँ और डाल रही हूँ। आप लोग को अगर पसंद नहीं होगा तो स्किप भी कर सकते हैं इसको। अब इस <clears throat> प्याज को डाल करके बढ़िया से भूनिएगा जिसे सॉफ्ट ये नरम पक जाए। जलने तक नहीं पकाना है, हल्का सॉफ्ट हो जाना चाहिए तब डालना है कश्मीरी लाल मिर्चा पाउडर थोड़ा सा हाफ स्पून। फिर उसको चला लेने के बाद में दो बार डालिएगा sabji masala एक spoon, haldi powder एक spoon, golaki jeera powder half spoon, नमक स्वाद अनुसार। अब इन सबको बढ़िया से भून लेना है। जिस तरह से मसाला फ्राई करते हैं आप लोग उस तरह से ही फ्राई करना है इसे। फिर डाल देना है टमाटर साथ में, दो बार तीन बार मसाला चलाने के बाद टमाटर डाल दीजिएगा। टमाटर के साथ साथ बढ़िया से मसाला तैयार होता है और बढ़िया इसका ग्रेवी भी हो जाएगा तैयार। टमाटर घुल मिलकर मसाला बन जाता है। तो अगर कम मसाले वाली सब्जी आपको बनाना है दोस्तों तो इस तरह से टमाटर डाल करके और ग्रेवी तैयार कर सकते हैं ज़्यादा। तो कम मसाले वाली मैं सब्जी बनाती हूँ ऐसे ही, तो इसलिए इस तरह से मैं टमाटर डालती हूँ इसमें कि ग्रेवी बढ़िया बन जाए। अब इसमें बढ़िया मसाला हो गया तैयार और इसके साथ साथ मटर भी भुना गया है। अब इसमें डाल देना है मटर, दो चार बार भुना गया है तब पालक पालक प्यूरी इसमें डाल करके हल्का सा पानी डाल देना है अपना अंदाज से। थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा बनेगा जो सब्जी का भी टेस्ट लगे और दाल का भी काम करे। तो इसको चला करके और थोड़ा सा डालना है हाफ स्पून गरम मसाला। अब लास्ट में गरम मसाला डालने से बहुत बढ़िया टेस्टी गंध भी आता है और स्वाद भी लगता है ज़बरदस्त। तो इसी तरीक़ा से गरम मसाला डालिएगा, शुरुआत में नहीं डालिएगा। अब इसको ढक्कन बंद करके पका लेना है एक से दो मिनट, मीडियम टू लो पर, हाई पे नहीं, मीडियम टू लो पे पक जाएगा क्योंकि सारा सामान पक गया है, हल्का सा खाली मिक्स होना है इसको अब। तो वीडियो पे बने रहिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए होंगे दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर कीजिएगा और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा जिससे हमें भी पता लगे कि हमारी रेसिपी कैसी बनी।
और इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे अगर वीडियो देखते होंगे तो फॉलो कीजिएगा। तो देखिए ये दो मिनट पक के हो गया है तैयार। अब इसको चूल्हा से नीचे उतार लेना है, चूल्हा बंद करके। तो देखिए दोस्तों, इसको मैं निकाल के दिखा रही हूँ कितना टेस्टी ये बना है। दाल के काम आने वाली भी है और सब्जी के काम में भी आने वाली है। रोटी चपाती के साथ भी खाइए, चावल के साथ भी खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये रेसिपी को ट्राई कीजिएगा आप लोग। तो मैं चावल के साथ खाने जा रही हूँ। इसके साथ थोड़ा सा आलू का भुजिया, थोड़ा सा खीरा का सलाद और हो गया ये मटर और पालक का रेसिपी, जो दाल और सब्जी दोनों का टेस्ट देने वाली ये रेसिपी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है दोस्तों, यकीन मानिए। और एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए आप लोग, तब बताइएगा कि कैसा लगा। और वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को सपोर्ट दीजिए, हमारा चैनल को सपोर्ट कीजिए। तरह तरह की रेसिपी देखने के लिए चैनल पे एक बार जाइए। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ अगले दिन, तब तक के लिए बाय बाय।